सीरिया में अमेरिकी सैन ने ठिकानों पर हमला सीरिया में अमेरिका और इरान के भी जन अमेरिका का बदला भड़काएगा विश्वय युद्ध की आप जिसका डर था वो हो गया इरान ने सीरिया में मौझूद अमेरिका के छेकानों पर ड्रोन से बड़ा हमला कर दिया इरान ने 24 घंटे के अंदर अपना बदला ले लिया अमेरिका ने एक रोज पहले सीरिया में मौझूद इरान के ठिकानों पर एर श्ट्राइक की थी जिसके जवाब में इरान ने बड़ा पलटवार किया है इरान ने पूर्वी सीरिया में मौझूद अमेरिका के सेन ने ठिकानों पर एक एक कर चार ड्रोन हमले किये जिसके बाद अमेरिका को भी ऐसास हो गया कि अगर वो इरान के ठिकानों पर हमला करेगा तो इरान भी चुप नहीं बैठेगा अमेरिका ने एक रोज पहले ही सीरिया में मौझूद इरान के एक हथियार डिपो को निशाना बनाया था बताया किया कि अमेरिका के हवाई हमले में इरान के हथियारों का जखीरा पूरी तरह तबाह हो गया खबर ये भी है कि अमेरिका के इस हमले में इरान के कई लड़ाके भी मारे गए और अमेरिका के इस हमले के बाद इरान ने भी बदला ले लिया पश्ची मेश्या में पहले ही हालात विस्पोटक बने हुए हैं सिर्फ एक चिंगारी पूरे इलाके में जंग की आग भड़का सकती है और अमेरिका के इरे श्ट्राइक के बाद इरान ने जिस तरह से हमला किया उससे तो एक बात पक्की हो गई है कि इरान खुल कर जंग के मैदान में उतरने को तयार है और अगर ऐसा हुआ तो 35 साल बाद अमेरिका और इरान दूसरी बार जंग लड़ेंगे इससे पहले दोनों असी के दशक में लड़े थे मगर तब जंग इरान और अमेरिका दे बीच नहीं थी युद्ध इरान और इराक का था जिसमें अमेरिका ने इराक का साथ देकर इरान को हरा दिया था मगर इस बाद अमेरिका और इरान सीधे सीधे एक दूसरे से दो-दो हाथ कर सकते हैं क्योंकि अमेरिका के लड़ाकों दिमानों ने सीरिया में इरान के हत्यार धेपो पर बमों की ऐसी बारिश की कि इरान के हत्यार दरबातों गें। अमेरिका ने दावा किया कि पूर्वी सीरिया के दैर एज जूर में मौजूद वो हत्यार गोधां इरान की सेना की ब्रांच आई आर जीसी यानि इसलामिक रिवोलुशन भी गाग कॉब्स का था और वहाँ पर रखे गए हत्यारों से ही इराक और सीरिया में अमेरिका की सेना पर बीदे तीन हफ्तों से हमले किये जा रहे हैं इसलिए अमेरिका ने इरान के हत्यारों को ही स्वाहा किया ताकि ना रहे इरान के हत्यार और ना ही अमेरिका की सेनकों पर हमले किये जा सके सीरिया में इरान के अंदे पर ख़़ा करते अमरिका ने भोग भूग कह दिया कि अगर उसके सेरिकों पर आच आए तो वो तमाशा नहीं देखेगा लेकिन इसके साथ अमरिका ने ये भी साफ किया कि वो पश्चे मेशिया में लड़ाई पढ़ाना नहीं चाहता इसलिए अमेरिका की सेना ने सीरिया में इरान के हथ्यारों के गोदाम पर रात को उस वक्त हमला किया जब वहां इरान की ठिका लड़ा के ही रहे लेकिन इरान को रोकने के लिए अमेरिका के ये पहला एक्शन नहीं है अमेरिका ने 26 अक्टूबर को भी सीरिया में इरान के दो ठीकानों पर हमले किये यही नहीं, 10 नवंबर को भी अमेरिका ने सीरिया में इरान के ठीकानों पर हमला किया ऐसा इसलिए क्योंकि 7 अक्टूबर को इसरेल और हमास की जंग चिरने के 10 दिन बाद ही इराक और सीरिया में अमेरिका के वैंड हैंड आईसिस की आतंकेों से लड़ रहे हैं जिन पर 17 सुबर से अब तक खरीम, 41 पार हम्ले हो चुके हैं बताया किया कि उन हमलों में अमेरिका के 46 जैनिक गायल हुए है जिन में कुछ को तो सिर्पर गंभीर चोटाई है और इराग और सीरिया में इरान के समर्थन वाले लड़ाके अक्टिव है इसलिए अमेरिका इरान के इशारे पर उसके लड़ाकों के अपने अट्टों को निशाना बनाने का आरोब लगा रहा है और जवाब में इरान के छिगानों पर अटैक कर रहा है यहां तक कि अमेरिका पूरे के पूरे पश्ची मेशिया में अपनी सेना की तेले बंदी कर चुका है। और पश्ची मेशिया में अपने सैनिकों की संध्या बढ़ाने से लेकर, अमेरिका वहां अपने जंगी जहाजों से लेकर F-15 और F-16 जैसे एक से बढ़कर एक लड़ाकों विमान के बढ़ चुका है। और थाड और बैट्रियर जैसे एर डिफेंस सिस्टम भी तेनात बचुका है। अमेरिका ने इलाके में आस्मान में गश्ट भी बढ़ा दिये। मगर लग रहा है कि अमेरिका की हमले और पश्शी मेशिया में उसकी तेले बंद है। इरान और उसके साथियों के जहन में डर नहीं भर पा रहे हैं। क्योंकि अमेरिका के हमलों के बाद सीरिया और इराच में उसके समिकों पर हमले और पढ़ गए और वहाँ लगभग रोजाना अमेरिका के अधनों पर कभी रोख है तो कभी ड्रोन बरस रही है। वहीं यमन से हूथी वित्रोईयों ने भी अमेरिका को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। कुछ दिन पहले ही यमन में लाल सागत के उपर अमेरिका के MQ-93 पर ड्रोन को मार गिरा है। और अमेरिका को आप तक हवा नहीं लगी कि आखिर इस हथियार से उसके ड्रोन पर अपना किया रहा है।